नमस्कार, आप देख रहे हैं Sbr news 24 और मैं हूं आपके साथ आरती सिंह आजाद। डालते हैं नजर खास खबर की ओर। विभाग ने अगले चार से पांच दिनों तक कर्नाटक में भारी बारिश की भविष्यवाणी की है। सबसे भारी बारिश तटीय जिलों में होने की उम्मीद है, लेकिन बेंगलुरु और राज्य के अन्य हिस्से भी प्रभावित होने की संभावना है। आईएमडी ने बेंगलुरु के लिए येलो अलर्ट जारी किया है, जिसका मतलब है कि अलग अलग जगहों पर भारी बारिश की संभावना है। पिछले कुछ दिनों में शहर में पहले ही कुछ बारिश हो चुकी है और आईएमडी ने चेतावनी दी है कि बारिश से जलभराव और यातायात बाधित हो सकता है। कर्नाटक सरकार ने लोगों से भारी बारिश के लिए तैयार रहने को कहा है। राज्य ने स्थिति पर नजर रखने और जरूरत पड़ने पर राहत प्रदान करने के लिए पहले ही अधिकारियों की टीमें तैनात कर दी हैं। भारी बारिश कई कारकों के संयोजन के कारण होने की उम्मीद है, जिसमें बंगाल की खाड़ी के ऊपर कम दबाव का क्षेत्र और विदर्भ से दक्षिण तमिलनाडु तक फैली एक ट्रफ रेखा शामिल है। तूफान और तेज हवाओं के साथ बारिश की भी आशंका है। आईएमडी ने बुधवार के लिए कर्नाटक के तीन तटीय जिलों दक्षिण कन्नड़, उडुपी और उत्तर कन्नड़ के लिए रेड अलर्ट जारी किया है। आईएमडी ने लोगों को भारी बारिश के दौरान घर के अंदर रहने, बाढ़ वाले इलाकों से गुजरने से बचने और ढीली बिजली लाइनों से सावधान रहने की सलाह दी है। सरकार ने लोगों से संपत्ति के बुनियादी ढांचे को किसी भी नुकसान की सूचना अधिकारियों को देने के लिए कहा है। भारी बारिश कर्नाटक में मानसून के मौसम के लिए तैयार रहने के लिए महत्व की याद दिलाती है। राज्य में बाढ़ का इतिहास रहा है और आईएमडी ने चेतावनी दी है कि वर्तमान पूर्वानुमान से बड़े पैमाने पर बाढ़ आ सकती है। लोगों को खुद को और अपनी संपत्ति को बारिश से बचाने के लिए सावधानी बरतनी चाहिए। फिलहाल इतना ही। खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। बने रहे Sbr news 24 के साथ। नमस्कार।